यूपी तक की खबर का आसर छात्रों को मिलाने आए यूपी आखिर की खबर के बाद पेपर कैंसल होने के कुछ दिन बाद अब मायवती ने भी इस पर प्रत्रक्रिया दी है मायवती ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्सपर पोस्ट करते हुए लिखा की यूपी में पुलिस भरती परिक्षा के पेपर लीक होने से सम्मंदित परिक्षा का रद्ध होना अतिगंभीर एवं चिंतनी है इस से राजव सरकार की बड़ी बदनामी के साथ ही यूवाओं विरोजगारों का भविश्य खराब होकर उनका जीवन दाओं पर लग जाता है यूपी आखिर कब पेपर लीक मुक्त प्रदेश होगा सरकार इस ओर ध्यान दे बतारे कि यूपी पुलिस सिपाही पत पर कुल 6,444 वेकेंसीज को भड़ने के लिए 17-18 फरवरी को प्रदेश भर में परिक्षा युजुद की गई थी इस परिक्षा में 48 लाग से जादा उमिदवाय शामिल हुए थे अभ्यरतियों का कहना था कि दो दिन की चार पाली में हुए इस भर्ती परिक्षा में 17-18 फरवरी की दूसरी शिफ्ट का पेपर लीख हुआ है 18 फरवरी की शाम 3-5 की पाली में हुए प्रश्णपत्र तमाम अभ्यरतियों के पास और कोचिंग सेंटर्स के पास पहले ही पहुँच गए थे जिसे लेका टीचर्स ने सोशल मीडिया पर उसी समय पोस्ट करना शुरू कर दिया था